Welcome to my channel secret home remedies. हमेशा की तरह मैं आज भी आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही यूज़फुल स्किन रेमेडी। अगर आप भी अपनी रंगत निखारना चाहते हैं, हेल्दी और glowing स्किन चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है। Keep watching. हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है aloeverajel. अगर आपके चेहरे पे किसी भी किस्म का इन्फेक्शन है या फिर एक्नी है तो aloeverajel का इस्तेमाल उसके लिए बेहतरीन है। aloeverajel से हमारी स्किन को बेतहाशा फ़ायदे हासिल होते हैं। जब भी आप aloeverajel को अपने बालों पर या स्किन के लिए इस्तेमाल करें, कोशिश करें कि हमेशा नेचुरल वाला aloeverajel ही इस्तेमाल करें। तकरीबन हम सभी के घरों में aloeverajel का पौधा मौजूद होता है। आपके घर में अगर ये नहीं है तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप इसको आज ही उगाएं। इसके लिए किसी बहुत बड़े गार्डन की ज़रूरत नहीं, गमले में भी ये बासानी उग जाता है। क्योंकि इसके बेतहाशा फ़ायदे हैं बालों को लेकर, स्किन को लेकर, तो इसलिए हर घर में ही होना चाहिए। तो इसलिए आप इसको गमले में बासानी उगा सकते हैं। अगर आपके घर पर मौजूद नहीं तो आप अपने नेबर से पता कर लें, मे भी वहाँ पे हो तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। aloeverajel को पत्ते से रिमूव करने का तरीकाकार क्या है, aloeverajel लेकर उसको कट करने के बाद एक प्लेट में उस पत्ते को रख कर उसको दीवार के साथ टेक लगाकर खड़ा कर दें। इसके अंदर एक येलो कलर का लिक्विड होगा, उसको हमें रिमूव करना है। दस से पंद्रह मिनट के लिए रखेंगे तो येलो लिक्विड खुद ब खुद ही निकल आएगा। अब उसके बाद छुरी की मदद से आप लीव को दरमियान से कट करें और चम्मच की मदद से जेल निकाल लें। अब हम बात करेंगे कि aloeverajel हमारी स्किन के लिए क्यों ज़रूरी है। मुख्तसर से aloeverajel के फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। चेहरे की फाइन लाइंस एंड रिंकल्स को कम करेगा। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, जिस तरह से अब विंटर स्टार्ट हो रहा है, तो उसके लिए तो ये मास्क बेहतरीन है। aloeverajel आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छे मॉइस्चराइज़र की तरह वर्क करेगा, आपकी स्किन को ग्लो देगा, सॉफ्ट बनाएगा। aloeverajel में भरपूर मिकदार में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। aloeverajel हमारे चेहरे पर एक बहुत ही नेचुरल ग्लो देता है, हमारे चेहरे से दाग धब्बों का खात्मा करता है। जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि कोशिश करें कि aloeverajel हमेशा नेचुरल इस्तेमाल करें, लेकिन फिर भी अगर आपके पास वो अवेलेबल नहीं तो आपको मार्केट से भी aloeverajel मिल जाएगा। लेकिन जाहिर है नेचुरल aloeverajel से हासिल होने वाले फ़ायदे बहुत ज़्यादा होंगे, इसलिए हमेशा उसी को तरजीह दें। लेकिन अगर आपके पास नेचुरल वाला aloeverajel अवेलेबल नहीं तो बासानी आपको मार्केट से भी ये मिल जाएगा। आप किसी भी ग्रॉसरी स्टोर से या फिर मार्केट में कहीं से भी इसको ले सकते हैं। जेल को पत्ते से रिमूव करने के बाद एक प्याली ले लें, उसमें हम दो चम्मच aloeverajel के शामिल करेंगे। उसको अच्छे से मिक्स कर लें, यानी कि फेंट लें, ताकि वो एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। आप चाहें तो इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं। हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है honey, यानी शहद। शहद तो खाने में भी लाजवाब है और लगाने में भी लाजवाब है। स्किन के इसके बेतहाशा फ़ायदे हैं। honey एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। शहद का बाकायदगी से स्किन के लिए इस्तेमाल हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है और हमारी स्किन पे मौजूद डेड सेल्स को रिमूव करता है। शहद हमारी स्किन डैमेज को भी रिपेयर करता है, यानी हमारी स्किन की हेल्थ को भी बेहतर बनाता है, हमारे चेहरे को ग्लो देता है। शहद में भरपूर मिकदार में antiseptic and anti inflammatory properties पाई जाती हैं, जो कि हमें मुख्तलिफ़ किस्म के एक्स्ट्रा इन्फेक्शंस और एक्नी से बचाता है। हमारी स्किन को सप्पल और खूबसूरत बनाता है, एंटी एजिंग है। aloeverajel की तरह शहद भी हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है। इसके साथ साथ अगर हमारे चेहरे पर एक्नी हो जाए तो उसके नतीजे में होने वाली रेडनेस और स्वेलिंग को भी कम करता है। तो दो चम्मच aloeverajel के साथ हम शामिल करेंगे एक चम्मच शहद।
और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें ताकि एक स्मूथ सा जेल बन जाए, पेस्ट बन जाए। इस्तेमाल करने का तरीका, सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लें। उसके बाद इस जेल या पेस्ट को ब्रश की मदद से या फिर अपने फिंगर की मदद से अपने चेहरे पर अच्छे से अप्लाई करें।
15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें ताकि मास्क अपना वर्क कर सके। उसके बाद नॉर्मल टैप वाटर के साथ चेहरे को अच्छे से वॉश कर लें।
चेहरे पर आप जो चीज़ भी अप्लाई करें उसको अपनी नेक पर लाजमी अप्लाई करें। अपनी नेक को कभी भी इग्नोर मत करें। आप चाहें तो इस मास्क को अपने हाथों पर, अपने बाजुओं पर भी अप्लाई कर सकते हैं। उस हिसाब से इस मास्क की क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा होगी, यानी उसी हिसाब से आप aloeVerajel और शहद की ज़्यादा मिकदार शामिल करेंगे।
जो स्पेशल फेस मास्क आज हमने तैयार किया है ये सिर्फ एक पर्सन के लिए है और इसको बनाने का मैक्सिमम टाइम पाँच से आठ मिनट है। पाँच से आठ मिनट में ये बासानी तैयार हो सकता है।
आप चाहें तो इस मास्क को रोज़ाना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। तमाम लड़के लड़कियां, हर उम्र के अफराद इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे तो रोज़ाना इस्तेमाल करें, लेकिन अगर वक्त नहीं तो हफ्ते में दो बार तो लाज़मी इस्तेमाल करें। बहुत ही इफ़ेक्टिव है।
अगर आप चाहें तो एक ही दफ़ा इस मास्क को थोड़ा सा ज़्यादा बनाकर ड्राई शीशे के जार में भरकर फ्रिज में रखकर महफूज कर लें। अगर आप चाहें तो aloeVerajel और शहद दोनों को मिक्स कर कर भी महफूज कर सकते हैं, या फिर सिर्फ aloeVerajel को महफूज कर लें और जब आपको इस्तेमाल करना हो तो शहद उसके बाद आप इसमें मिक्स कर लें। और जब भी आपको ज़रूरत महसूस हो, आपको इसको इस्तेमाल करना हो, निकाल कर इस्तेमाल करें। लेकिन सिर्फ इतना ही बनाएं जो कि वन वीक के लिए इस्तेमाल हो सके। उसके बाद फ्रेश बनाकर ही इस्तेमाल करें।
इस मास्क का रोज़ाना इस्तेमाल आपकी स्किन को लाइटन एंड ब्राइटन करेगा और विंटर के लिए तो ये बेस्ट है, हाईली रिकमेंडेड है। ज़रूर इस्तेमाल करें, अपना फीडबैक दें। इसके साथ साथ अपनी सेहत का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, अपने साथ और दूसरों के साथ ऑनेस्ट रहें। Thanks for watching.